दोस्तो पैन कार्ड, भोटर, आईडी कार्ड, आधर कार्ड और पासपोर्ट हार एक भारते नगरिक के लिए जुरुरी डोकुमेंट होते है ये के बल डोकुमेंट ही नहीं बलकि पहचान पत्र भी है किसी भी बीत्ते लेंदेन और सरकरी युजना का लाव उठाने के लिए ये बहत जुरुरी है ये डोकुमेंट सरकरी पहचान के रूप में भी काम करते है लेकिन कई लोगों के मन में ये सवाल है कि म्रित्यू के बाद इन डोकुमेंट का क्या होता है क्या ये आपने आपी रद हो जाते है या परिजनों को इसे रद करना होता है तो आए इसके बारे में डिटेल में जानते है पहला है आधरकार्ड कई बार जालसाज आधरकार्ड से जुरूरी जानकरी चुराकर फ्रोड करते है एसमें मृतक के आधर का गलत उपयोग ना हो ये देखना मृतक के परिबार की जिम्मेदारी होती है आधर से जूरी सेवय देखने वाले आथरेटी, UIDI के पास मृतक के आधर को रद कराने की कोई भी प्रक्रिया नहीं है लेकिन एधी मृतक ने कोई सरकरी यूजिना ली हुई थी तो वो अविश्य आधर से लिंक होगी ऐसी स्थीती में परिबार बालों को इसके जानकारी संबंदित भिबाग को देनी होती है इसके बाद है पैनकार्ड इंकम टेक्स भरने के लिए और कई बित्यो सुविधाव का लाव उठाने के लिए पैनकार्ड का होना आने बरे है ये आपके खाते से लिंग होता है इसलिए किसी बिक्ति के मृत्यू होने पर उसकी परिबार को आईकर भिबग में संपर कर प्रेंड कार्ट को सेरंडर कर जाना चाहिए लेकिन सेरंडर करने से पहले ये सुनिश्चित कर ले कि मृत्यक के सभी खाते बंद हो चुके है इसके बाद भोटर आईडी कार्ड भरकार इसे रत करा सकता है और ध्यान रहे कि इसके लिए मृत्यक के मृत्यू प्रमन पत्र के भी अबश्रकता होगी इसके बाद है पास्पोर्ट दोस्तो बात अगर पासपूर्ट की करे तो मृत्य होने पर पासपूर्ट को सरेंडर या रत करना का कोई भी प्राब्दा नहीं है जब पासपूर्ट की समाई सिमा समाप्त हो जाती है तो ये डिफॉल्टर के तोर पर आमन्ने हो जाता है तो दोस्तो यह था आज का वीडियो वीडियो आपको informative लाग हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दे और इस वीडियो को और भी लोग के पास शेयर कर दे ताकि यह जानकारी और भी लोग के पास पहुच सके तो next और एक वीडियो में मिलते है Thanks for watching